हेलो माइफ्रेंड आज हम पढ़ेंगे किलमंसन डिदक्षिन इस रिएक्षिन का नाम एक डच केमिस्ट के ऊपर पढ़ा गया है उस केमिस्ट का नाम था इरिक क्रिस्टन किलमंसन किलमंसन डिदक्षिन केमिकल रियक्षिन डिस्क्राइब एज रिदक्षिन ऑफ कीटोन और एल्डिहाइड टू एलकेन यूजिंग जिंक अमल्गम क्या यूज कर रहे हैं यहां पर जिंक अमल्गम और हाइड्रोकलोरिक ऐसे सिम्पल सी बात मैं आपको यहां पर सिर्फ एक ही समझाना चाहूंगा रिदक्षिन का मतलब क्या होता है रिदक्षिन का मतलब होता है एडिशन ओफ हाइड्रोजन nas an in सट है तो किलमंशन रिडक्षिन वह सांट्रिस्ट नाम सब्सक्राइब इस रेदक्शन के बार में बताया के बसबसे बीधिशन हाइद तो आप यहां पर यहां यहां रिक्शन में देख रहे हैं और इस ketone group में zinc amalgam जब भी zinc के साथ mercury जुड़ जाए उसे हम zinc amalgam कहते हैं जब भी क्या जुड़ जाए zinc के साथ में Hg यानिके mercury जुड़ जाए उसे हम कहेंगे zinc amalgam और hydrochloric acid की presence में क्या हुआ है यहां पर यहां पर आपका reduction हो गया यानिके यह जो आपका ketone है यह किसमें चला गया है इसमें hydrogen जाके add हो गए है और यह आपका reduction हो गया यह यह कहां इसमें आपके hydrogen जाके add हो गए और यह आपका reduction हो गया यानिके addition of hydrogen क्या होता है reduction होता है और simple reduction ही यहां पर दिखाया गया है सब्सक्राइबर्ट किपर से आपका जींग अमॉलंगम औरГ्यूर कि अपर देख सकते हैं दूसरे बारे में यह यहांARS यहां पर यह है अब कि यहां थो गया है और इसमें यहाश हो गया है और यह आपका क्या बन गया है यहां पर simple and haptane बन गया याने कि reduction हो गया याने कि addition of hydrogen हम simple कहते हैं reduction उसे कहते हैं addition of hydrogen and removal of oxygen is called a reduction simple जो simple definition है तो ऐसे ही किलमंसन reduction में काम हो रहा है इसमें hydrogen add हो रहा है यहां पर देखिए hydrogen hydrogen add हो रहा है और आपका oxygen यहां से बाहर लिकल रहा है ठीक है ना तो यह simple है आपका किलमंसन reduction यह क्या है cyclohexanone किसमें कनोड हो गया cyclohexane में convert हो गया तो किलमंसन reduction में जो आपका यूज होते हैं वह आपका zinc amalgam zinc amalgam क्या होता है जब hydrogen यानि कि zinc के पीछे mercury लग जाए तो उसको हम क्या कहते हैं zinc amalgam कहते हैं और hydrochloric acid presence में किलमंसन reduction होती है एक बात का और याद देखेगा किलमंसन reduction work better with ketone than with aldehyde है